हेलो दोस्तों, हमारे चैनल Vs Online Tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 यानी cg tet 2024 का रिजल्ट जारी हो गया है। सो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मोबाइल से अपना रिजल्ट कैसे देखेंगे और कैसे डाउनलोड करेंगे। इसके साथ ही general, SC, ST, OBC category वाले कैंडिडेट को cg tet pass होने के लिए कितने नंबर चाहिए, कितने नंबर में वह पात्र होंगे, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। रिजल्ट देखने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन कीजिए, सर्च बार पर आना है और यहाँ पर आपको सीजी व्यापम लिख के सर्च कर देंगे। यहाँ पर व्यापम की साइट आ जाएगी, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और इस प्रकार से सीजी व्यापम की ऑफिशियल साइट है आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर इस पेज में नीचे आएंगे तो देख सकते हैं नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है। छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा प्राथमिक कक्षा 1 से 5 तक अध्ययन हेतु यहाँ पर रिजल्ट जारी करने के संबंध में इस नोटिफिकेशन को जारी किया गया है। यहाँ से जो है क्लिक करके आप नोटिफिकेशन को भी पढ़ पाएंगे। दोस्तों आपको बता दूं कि अभी केवल प्राइमरी लेवल का ही रिजल्ट यहाँ पर जारी हुआ है, अभी यहाँ पर मिडिल क्लास का रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। तो अगर आप प्राइमरी लेवल में एग्जाम दिए हैं तो आप अपना रिजल्ट यहाँ से चेक कर सकते हैं। अब रिजल्ट चेक करने के लिए आपको इस पेज में ऊपर आना होगा और यहाँ पर देखेंगे तो रिजल्ट लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने यहाँ पर रिजल्ट देखने का जो ऑप्शन है आ जाएगा। अब यहाँ पर भी आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा लिखा हुआ आता है, बगल में यहाँ पर रेड कलर का रिजल्ट लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से जो लॉगिन करने का पेज है आ जाएगा। अब दोस्तों लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर कीजिए, नीचे पासवर्ड आपको एंटर करना होगा और यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो नीचे फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप अपना पासवर्ड को दोबारा प्राप्त कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पर जो आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे आपका प्रोफाइल है कुछ इस प्रकार से लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पर इस पेज में नीचे आएंगे तो चौथे नंबर पर रिजल्ट डाउनलोड लिखा हुआ आता है, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। अब जैसे दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से देख सकते हैं जितने भी रिजल्ट जारी हुए हैं यहाँ पर शो हो जाता है। दोस्तों अब यहाँ पर देखेंगे तो पहले नंबर पर टीटी 2024 प्राइमरी लिखा हुआ आता है, बगल में यहाँ पर प्रिंट रिजल्ट का ऑप्शन से यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका रिजल्ट है कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं cg tet 2024 primary level का रिजल्ट यहाँ पर जारी हो गया है। अब यहाँ पर नीचे देखेंगे तो आपका पूरा डिटेल यानी आपका roll number, application number, candidate name, ये सारे डिटेल है यहाँ पर दिए गए हैं। अब दोस्तों इस पेज में नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं मार्क्स के बारे में यहाँ पर पूरा डिटेल बताया गया है। दोस्तों अब यहाँ पर देखेंगे तो सारे सब्जेक्ट यहाँ पर दिए गए हैं, सीडीपी, हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, साथ ही ईवीएस, और इसमें आपको कितना कितना नंबर मिला हुआ है आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। सभी सब्जेक्ट को मिलाकर आपके यहाँ पर टोटल कितना नंबर हो रहा है यहाँ पर देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर स्टेटस में अगर यहाँ पर जो है एलिजिबल लिखाया हुआ आता है तो आप यहाँ पर जो है cg tet pass हैं। अगर दोस्तों यहाँ पर not eligible लिखा हुआ आता है तो आप यहाँ पर cg tet pass नहीं है, आपको दोबारा जो है टेट का पेपर देना पड़ेगा।
अब दोस्तों इस रिजल्ट को डाउनलोड करने के लिए नीचे देखेंगे तो प्रिंट रिजल्ट लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और इस प्रकार से देख सकते हैं आपके सामने जो है नया पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे तो थ्री लाइन है, यहाँ पर क्लिक करना है, सेव एज पीडीएफ लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक कीजिए और सेव के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका रिजल्ट है आपके मोबाइल पर सेव हो जाएगा। आप किसी भी नज़दीक के कंप्यूटर शॉप पे जाकर आप प्रिंट आउट करवा लीजिए। चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं कि CG TET में एलिजिबल यानी पात्र होने के लिए आपको कितने नंबर चाहिए। तो अलग अलग कैटेगरी के यहाँ पर अलग अलग नंबर होता है, आप यहाँ पर नोटिफिकेशन में भी देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि इस परीक्षा में पात्रता हेतु अभ्यर्थियों को न्यूनतम 60% लाना अति आवश्यक है, यानी अगर आपका 60% आता है तभी आपको यहाँ पर जो है इसमें पात्रता दिया जाएगा, एलिजिबल किया जाएगा। लेकिन दोस्तों इसके साथ यहाँ पर बात करूँ तो जो है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा अन्य पिछड़ा वर्ग, इसके साथ ही दिव्यांग कैंडिडेट को यहाँ पर देख सकते हैं 50% लाना आवश्यक है। यानी कि बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर जो है 60% लाना है, यानी कि जो है 150 में आपको 90 नंबर या उससे ऊपर लाना होगा तभी आप जो है एलिजिबल हो पाएंगे। इसके साथ ही SC, ST, OBC category वाले कैंडिडेट, इसके साथ ही जो दिव्यांग कैंडिडेट हैं उन सभी को यहाँ पर 50% यानी जो है 150 में अगर आप जो है 75 यानी 75 या उससे अधिक लाते हैं तो यहाँ पर आप पात्र हैं। तो जनरल कैटेगरी वाले कैंडिडेट को 90 या 90 से अधिक लाना होगा। इसके साथ ही एससी, एसटी, ओबीसी वाले कैटेगरी वाले कैंडिडेट को और जो दिव्यांग है उनके यहाँ पर जो है 75 या 75 से अगर आप जो है अधिक लाएंगे तो आपके रिजल्ट में जो है एलिजिबल लिखाएगा और आप जो है पात्र हैं। आप किसी भी शिक्षक भर्ती के एग्जाम में बैठेंगे तो आपको यहाँ पर जो है पात्र किया जाएगा। दोस्तों अगर आप एक बार CG TET pass हो जाते हैं यानी आप जो है पात्र हो जाते हैं तो आपको दोबारा यहाँ पर CG TET देने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। आप यहाँ पर देखेंगे तो आपकी जो सर्टिफिकेट की जो वैलिडिटी है यहाँ पर लाइफ टाइम तक है। आप जो है लाइफ टाइम तक इस सर्टिफिकेट का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको नंबर बढ़ाना होगा तो आप दोबारा जो है CG TET में बैठकर आप जो है नंबर बढ़ा सकते हैं, लेकिन जो आपके पास वाले सर्टिफिकेट है उसकी वैलिडिटी भी लाइफ टाइम तक होने वाली है। अब बात कर लेते हैं कि मिडिल क्लास यानी जो है अपर प्राइमरी लेवल के जो CG TET है उसका रिजल्ट कब जारी होगा। तो दोस्तों एक दो दिनों में आपके व्यापम के साइट पर CG TET की अपर क्लास यानी लेवल टू के आपके रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। उसके बारे में अलग से वीडियो हमारे चैनल पर आएगी, तो जल्दी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।